एक टिनेजर को अपने ग्रैंट फादर के हाँ उसके मर्जी के खिलाफ रहने के लिए छोड़ दिया जाता है यह बहुत ही मिस्ट्रियस था और इनकी फैमिली के बहुत सारे सिक्रेट से इस टिनेजर को स्लोली स्लोली पता चलते हैं इस मूवी के जो ट्विस्ट है और जो टन्स आते हैं इसी वज़य से इस मूवी के बारे में आपको मैं ज्यादा कुछ बता नहीं सकता मुझे परसनली यह मूवी बहुत ही अच्छे लगे क्योंकि अलग टाइप का हॉरर था अब बीना किसी दिरी के एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते हैं मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हो कि अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा इसे चैनल को बहुत सपोर्ट मिलता है मूवी स्टार्ट होती है और हमारी मेन कैरेटर जिसका नाह में चांस एक किसी से बात कर रही है चांस कहती है मुझे लगा था कि मैं इस फैमिली का पार्ट वरूंगी इसलिए मैंने सब कुछ किया अब उसने क्या किया था या मैं अब पता चलेगा जिस फैमिली के यहाँ बात हो रही थी इस फैमिली का नाम है सिंक्लियर यह ज़रा पास्ट की बात है चांस अपने स्कूल के एक पार्टी में थी वहाँ पर एक लड़की ने उसे बहुत ही ज़ादा गुसा दिलाया वो उसे बहुत मारती है और इसी वज़े से उसे हमें नेक सीन में प्रिंसिपल के पास दिखाया जाता है फिर चांस के पैरेंट्स को भी बुलाया गया चांस की मदर उसे ज़ादा कुछ भी नहीं बोलती उसे कहती है तुम्हें सिर्फ वन डे का सस्पेंशन मिला यह बहुत यह अजीब बात है एक्च्वल में प्रिंसिपल ने चांस के ग्रैंट फादर को कॉल किया था ग्रैंट फादर यह बहुत ही इंफ्लूइंशल आदमी है इसी वज़े से शायद हुआ होगा आज चांस के पैरेंट्स को फिर से मिटिंग के लिए उसके ग्रैंट फादर के पास जाना पड़ेगा ठोड़े दिनों पहले उसका बड़े था जिस पर उसकी एंट आनी पाई एंट का नाम है एपिरिल वो उसे एक गिफट भेजटी है ज़ो एक चाको है यह बहुत ही अजीब था तो चांस की मदर उसे चाको ले लेती है चांस को एक सिस्टर है तो मदर कहकर जाती है कि इसका अच्छा सा खयाल रखना रात में हम चांस को प्लड ट्रांस्प्यूशन करता हुआ देख सकते पर यह अजीब तरीके से हो रहा है यह वहिंस में से नहीं है तो डारेकली फ्लेश में डाला गया है अगले दिन चांस की मदर वापस ने आई क्योंकि उसका काम और भी बढ़ गया वो जब स्कूल जाती है तो जिस लड़की को उसने मारा था इसे फिर से उसकी बात होती है यह लड़की कहती है मैं तुम्हारी फैमिली को बरबात कर दूँगी है तुम सिर्फ देखती रहना चांस ने कहा अगर और भी तुमने कुछ कहा तो फिर से में तुम्हें मारोंगी लड़की सुनी नहीं और चांस उसे फिर से बहुत मारती है फिर से प्रिंसिपल का कॉल चांस के पैरेंट्स को कया नेक सिन में हम देखते है चांस के बैनर्स चांस के ग्रैंड फादर के साथ है ग्रैंड फादर का नाम ऑगस्ट है इस मुवी में सिंग्लेर फैमिली के जो भी सब मेंबर से इनके नाम मन से स्टार्ट होते है चांस की मदर का नाम है जून जुन अपने फादर अगस्ट से कहती है कि आज़कल हमारी सब की कंडिशन बहुत ही खराब है जुन के ब्रदर और सिस्टर से कहती है कि वो भी बहुत ही वीक लोगों पर प्रेग कर रहे है अब इस इन्फॉर्मेशन से हमें पता चलता है कि ये वेंपायर की फैमिली है से सब मैनेज करते इसे जुन को प्रॉलम है यह दिये कुछ ना कुछ तो चेंज होना ही चाहिए अगस्ट इसके लिए मानने नहीं वाले जुन कहती है कि अब मुझे इस फैमिली से दूर रहना चाहिए उसकी फैमिली है जिसकी वो केर करती है एक्शल में जुन का हस्बर इस सिंगलेर फैमिली का मेंबर नहीं है वो अपनी फैमिली के साथ कहीं दूर रहना चाहती है अगस्ट कहते है कि हमारी फैमिली में इसे किसी को भी अबेंडर नहीं करते है जुन मानने नहीं वाली तो उसे कहते है कि हम hundred harvest करेंगे इसके बाद तुम free हो जाना यहाँआबर harvest का मतलब यह है कि vampire इसके एक ceremony होती है इस ceremony के according वो सब powers draw करते है और powerful बन जाते है इस तरह से hundred years तक यह ceremony करेंगे तभी जुन free होगी है जुन इसके लिए भी नहीं मानते आउगस्ट कहते हैं कि तुम सिर्फ एक हर्वेस्ट करना और तुमारी बड़ी बेटी को हमेशा के लिए मेरे पास छोड़ देना इसका मतलब है वो चांस को भी पावर देना चाते है जुन बहुत ही frustrated थी तो इसी वज़े से इस डील के लिए मान जाती है उसे जो freedom मिलेगा इसलिए उसे अपने खुद की बेटी देनी बड़ेगी पर इसके पास एक plan है वो फिस चांस को स्कूल से निकालती है और डारेकली grandpa के पास लेकर आती है चांस को यह सही नहीं लगता वो यहाँ नहीं रह सकती है वो कहती है मैं जो भी trouble करती थी इस तरह के trouble फिर से कभी भी नहीं करूंगे मुझे सिर्फ तुमारे साथ रहने दो जून के इंदिये ग्रैंड बा अवेस्ट बहुत ही स्मार्ट है तुम उससे कुछ चीज़े सीख सकती हो इसे तुम as a punishment मत समझो उन्होंने चांस को स्कूल से भी निकाल लिया है और अब उसे वो home school करेंगे यह सब चांस के मरजी के खिलाफ हो रहा था तो अगस्टो से समझाते है यह जो भी है यह तुमारे लिए बहुत important है अगर तुम चाहो तो कभी भी यहाँ से जा सकते हो पर तुम फिर family का कभी भी part नहीं बनोगे एक दिन चांस यहाँ से भाग रही थी और उसे उसके अंकल November ने रोक लिया उसके अंकल उसे कहते है अगर तुम शायद धूप में चलीगे तुमारी skin burn होने लगेगे चांस को यह पता है पर जादा कुछ वो sun में नहीं रहती थी उसे इस बात का सादा seriousness नहीं था उसके अंकल उसे कहते है कि एक घंटा भी अगर तुम इस sun में रही अंकल फिर उसे ancient history की book दिखाते है इस book में बहुत ही अजीब अजीब चीज़े थी चांद स्लोली स्लोली singular family के बारे में जानने लग जाती है वो अपने grandpa August से बोशती है कि हम है कौन August कहते है कि दुनिया में जो भी गलत है यसे हम सही करते है क्योंकि हमारे पास बहुत सारा time है actual में vampires thousands of years तक जी सकते है इसी वज़े से sentence था हमारे पास कुछ gift है जो किसी के पास भी नहीं अब इसके बाद movie में एक साल बीच चुका है फिर से harvest का दीन आ चुका है याने कि उनकी ceremony आज चांज किचन में आई तो वहाँ की शेफ को देखकर डर गए तो क्यों वहाँ नया था वो चिलाई तो उसके पास उसके मदर फादर आया उन्हें देखकर वो surprise थे आज वो भी हर्विस्ट के लिए आये हुए है जैसे कि movie के first में हमने देखा था कि चांज से कोई बात कर रहा है यह लड़की चांज से कहती है कि आज की रात का 5000 सालों से वेट हो रहा था इसके बाद movie में चांज ने जो शेफ देखा इस character की story हमें पता चलेगी इसका नाम Sydney है Sydney को रात में अजीब अजीब से सबने आ दे वो एक जगा पर as a chef काम करता है उसका बॉस उसी जिसको भी मारने के लिए कहता है उसके food में poison मिला कर उसे मार डालता है ऐसी एक आदमी के पास हो गया वो food नहीं खा रहा था तो अपने हतों से उसने उसे मार डाला Sydney को एक आदध होती है हमेशा एक food truck के बास जाकर वहाँ से वो coffee लेकर आता है चार सालों से हर दिन वो यही जगा पर आकर coffee लेता है इसके बाद हम देखते है Sydney के बॉस के पास सिंग्लियर फैमिली के लिए काम करने वाली कलेट के आई इसका नाम है मिकी मिकी Sydney के बॉस से कहे दिये मुझे शेफ से कुछ काम है शेफ को जिसे मारना है उसके बारे में मिकी उसे information भी नहीं देती यह Sydney के बॉस को बहुत ही अजीब लगता है तो इसी वज़े से इस काम के लिए उम मना कर रहा था अगले दिन Sydney फिर से coffee लेने के लिए गया वहाँ पर दो लड़किया काम करती है एक का नाम है में और दुसरी का नाम है दकोटा डकोटा को लगता है कि Sydney में को पसंद करता है वो से कहती है कि finally उसे date पर तुम पूछी लो यह बात सुनकर Sydney बहुत ही awkward हो गया जब वो फिर से अपने restaurant में आया तो वहाँ पर जून और उसके कुछ सातिधार है जून Sydney को अलग-अलग poison दिखाती है और Sydney उसे पहचान मिलेता है यानि कि वो अपने craft में बहुत माहिर है वो फिर उसे कहती है कि आज राद तुम्हें मेरे लिए काम करना है वो अब अपने फादर अगस्ट को मारने वाली है उनके खाने में poison मिलाने का काम वो Sydney को देते है Sydney का boss कहता है कि तुम्हें एक काम नहीं लेना चाहिए तब ही जून Sydney के boss पर ही एक चाको लगा कर उसे एक काम करवाने के लिए मजबूर करती है इसके बाद Sydney के काम करने के लिए मान गया जून उसे लेकर अपने फादर अगस्ट से मिलने के लिए आई अगस्ट इन्हें देखकर खुश था और वो Sydney से यहता है मुझे तुमसे कुछ बात करनी है वो कहता है लाइफ में आदमियों को कभी कभी honest और dishonest होना पड़ता है मुझे बता क्या तुम मुझे मारने के लिए आये हो Sydney confused हो कया तो अगस्ट हसने लगता है वो कहता है कि मैं जोक कर रहा था जून का जो भी प्लान है इसके बारे में उसे पता है मिकी रेस्टार्ण में Sydney के बॉस पर नज़र रख रही थी Sydney के बॉस मिकी से बुचता है कि तुम्हें इसके बदले में क्या मिलने वाला है वो कहती है कि अगर जून सक्सीर होगे तो मैं भी फैमिली का पार्ट बन जाओंगे Sydney का बॉस कहता है मुझे भी तुम्हारे ब्लैन में एड़ कर लो ये बात ही कर रहे थे तभी वहाँ नोवेंबर आ गया उन्हेंने नोवेंबर को मारने की कोशिश की और उसके साथ उसका बैक अप भी था मेकसिन में देखते हैं कीचन में सब लोग बात कर रहे थे यहाँ पर जून ऑगस चांस और सीडनी भी था सीडनी कुक कर रहा था तो चांस उसकी ब्लेट से एक स्प्राउट उठाती है सीडनी डर गया और उसे खाने के लिए मना कर देता है चांस मानने रही थी तो जून भी उसे बहुत डाटती है एक्च्वल में यही स्प्राउट पोईजन है इसके बाद अगस सीडनी को एक रूम में लेकर गए वह आपर उसे न्यू कपड़े दिये वह से कहते हैं आज तुम हमारी फैमिली के तरह ड्रेस अप करना किसी का ध्यान नहीं था तो चांस ने स्प्राउट खा ही लिया सीडनी उसे बचाने के लिए मिल्क देता है चांस ने बहुत ही थोड़ा खाया था और मिल्क से यह पोईजन डायलूट हो जाएगा रात में अगस्ट सीडनी के पास आकर उसे मीट देकर जाता है कहता है यह बहुत ही हाई कॉलिटी मीट है डिनर कॉक होने के बाद जून सीडनी के पास आई सीडनी कहता है अगस्ट को पोईजन के बारे में पता है जून को ऐसा नहीं लगता सीडनी बुचता है तुम उसे मारना क्योशाती हो जून कहती है कि वो कोछ बिलिव्स के साथ जीता है वो बिलिव्स मुझे अच्छे नहीं लगते है अब चेंज का वक्त आ गया है इसके बाद पूरी फैमिली डिनर के लिए बैठी है और सिड्नी को बुलाता है कहता है फर्स्ट ओनर तुम करो तुमने ये डिनर कुक किया है तो respectfully वो उसे एक खाने के लिए देता है सिड्नी को ये चूप चाप खाना ही पड़ता है इसके बाद डिनर टेवल पर ये अपना रिचुल कम्पलीट करते है इसे इन सब की पावर इलिवेट होगी चांस इस डिनर टेवल पर नहीं थी सिड्नी उसके पास गया कहता है आज जो भी होगा ये बहुत ही डेंजरेस है तुम यहाँ से भाग जाओ यहाँ से भागना impossible था तो सिड्नी कहता है कहीं चाकर तुम छुप जाओ रिचुल के बाद भी अगस्ट ने अपनी प्लेट में से कुछ भी नहीं खाया वो यह प्लेट जून को देता है कहता है मैं इन कोर्स के लिए मैं अपनी भूग बचा कर अगना चाहता हूँ जून ने एक खाने का प्रिटेंड किया पर यह वो निगल नहीं पाई ओगस्ट का शक कन्फरम हो गया वो जून से कहता है कि तुम अपनी सफाय में क्या कहना चाहती हो वो कहती है हम सब की हालत बहुत ही खराब है जिन लोगों का भी हम खोन पी थे यह कभी भी हेल्दी नहीं होते हम सही से हंड भी नहीं कर पाते है उसे इस फैमिली की पूरी पावर जाहिए थे इसलिए उसने किया था ओगस्ट कहता है कि मुझे पता था तुम ऐसा ही कुछ करोगी पर तुम से मैंने औरेड़ी बदला ले लिया है मैंने तुमारी बेटी के पास किसी को भीजा था यहाँ पर जिस बेटी की बात हो रही है यह जून की छोटी बेटी है वो बहुत ही डर जाती है पुछती है तुमने उसके साथ किया क्या ओगस्ट कहता है अभी अभी तुमने जो खाया ये तुम्हारी बेटी का ही फ्लेश था जून को बहुत ही बड़ा शौक लगा पर तभी ऑगस्ट उसे मार डालता है उसके हस्बंड को भी उन्होंने मार डाला इसके बाद ये सब मिलकर जून और उसके हस्बंड को खा डालते हैं अगस्ट के लोगों ने सीडनी को ले जाकर बाद दिया वो जहाँ पर था वही भरम डेकोटा को भी देख सकते हैं सीडनी बुछता है तुम यहां क्यों हो डेकोटा कहती है उन लोगों को लगा तुम मुझे लाइक करते हो इसी वजह से मुझे और मेरी फ्रेंड को उन्होंने किड्नाप कर लिया अब डेकोटा और सीडनी को उपर ले जाया जाता है अगस्ट सबसे कहता है कि सीडनी बहुत इलोयल है अपने कॉंट्रेक को कम्प्रीट करने के लिए उसने खुद पोईजन भी खा लिया था अगस्ट को लगता है कि सीडनी फैमिली का एक अच्छा पार्ट बन सकता है कहता है अब हम देखेंगे सीडनी की लोयल्टी कब तक टीकी रहेगी उसने फिर सीडनी की बोस को भी बुलवाया अगस्ट कहता है अगर तुमने अपने बोस को मार डाला तुमें भी मैं अपने फैमिली में शामिल कर लूँगा सीडनी एक करने ने वाला था तो बोस कहता है इसने तुमारे यूज किया है जिन भी लोगों को तुम मारते थे इनका है कॉंट्रैक लेता था सब पैसे वो खुद ले लेता था सिड्नी ये बात सुनकर डिस्टब हो गया तब उसके बॉस ने उसे मारने की कोशिश की सेल्फ प्रोटेक्शन के लिए सिड्नी उसे मार डालता है अब ऑगस्ट इस गेम को चेंज करता है वो डकोटा से कहता है अगर तुमने चांस को मार डाला तो तुम्हें मैं छोड़ दूँगा चांस उन्हें कहीं मिल नहीं रही थी तो उसे ढुनने के लिए अपने एक असैसिन को उन्होंने भेजा चांस छुपकर दो नाइवस उसके आख में डाल देती है वो कुछ भी देख नहीं पाती पर फिर भी उसने चांस को पकड़ लिया घसिटे घसिटे वो ग्रैनपा के पास उसे लेकर आई ग्रैनपा चांस को भी एक प्रिपोजिशन देते है यह थे हैं अगर तुन ने डेकोडा को मार डाला तुमें भी मैं फ्रीडम देदूँगा चंस इस पर सोचने लग गए उसने नाइफ उठाई और डेकोडा को मारने लग गए इस फाइट में डेकोडा ने चंस को मार डाला अब मूवी के फर्स में जो conversation चांस किसी से कर रही थे या मरने के बात कर रही थे ये एक अलग दुनिया में है जो उपर भी नहीं है और नीचे भी नहीं middle में गई float कर रही है जिस लड़की से वो बात कर रही थे अब उसे पता जलता है कि उसकी sister है जो बड़ी हो चुकी है चांस पूछती है कि ये कैसे possible है उसकी sister कहीती है vampires के लिए time में बहुत अलग चीज़ है चांस को अब यहाँ सब चीज़े clear होती है चांस की sister उसे पताती है कि हम सब vampires है हजारों सालों से अगस्ट ही हम सब पर राज कर रहा है उसे मारने के लिए बहुत सारी कोशिश ही हुई है पर आज की राद ही सबसे ज़्यादा important है इसके बात फिर से अगस्ट सिर्णी से पूछता है क्या तुम अब हमारी family join करना चाहते हो सिर्णी इसके लिए हा कहता है वो किस्ट कहता है अब हमें तुम्हारी जरूत नहीं है तुमने bravery दिखाई तो तुमें जल्दी से हम मार डालेंगे पर Dakota और उसकी friend को वो तड़बा तड़बा कर मारने वाले है ये फिर इन सब को sacrifice की जगा पर लेकर आते है सिर्णी को ये मारने ही वाले थे तभी सिर्णी countdown करना स्टार्ट करता है जब countdown खतम होता है तो सब लोग अचानाक से मरने लग जाते है countdown खतम होते poison काम करने लग गया है actual में सिर्णी ने सब को poison कर दिया था इन सब मेंसे सिर्फ एक ही वहमपयर बश्चती है जिसका नाम है एप्रिल एप्रिल सब की तरह cunning नहीं थी उसे power नहीं चाहिए थी वो सिड्नी से बुश्चती है तुमने सब को मारा कैसे सिड्नी कहता है कि मुझे पता था एप्रिल जून को मारने वाला है उसने एक्चुल में जून को ही poison कर दिया था मारने के बाद सब लोगों ने जून को टेस्ट किया इसी वज़े से ये सब poison हो गई थे सिर्फ एप्रिल जून से प्यार करती थी तो इसी वज़े से उसे खा नहीं सकती थी उसकी लाइफ बच गए एपरिल कोई पावर नहीं चाहिए थी तो यह सब छोड़ कर वो चली जाती है अगस्ट बहुत ती रीच था तो उसके घर में बहुत सारी वैल्यूबल चीजे है यह सब चीजे डेकोटा उठा कर लेकर जाती है इसके बाद हम देखते है डेकोटा की फ्रेंड और सिड्नी बात कर रहे थे उसे उसका नाम पूछती है सिड्नी जब अपना नाम बताता है तो वो कहती है मेरा एक छोटा प्रदर था उसका नाम भी सिड्नी था सिड्नी कहता है वो मैं ही हूँ जब वो छोटा था तो अपनी sister से जुदा हो गया था वो अपने father के साथ रेता था और father ने भी suicide कर ली थी उसकी life बहुत इखटिया थी सब tragedy की वज़े से वो serial killer बन गया था finally उसकी sister से वो मिल चुका है और उसे अपनी family मिल गए फिर से हम after life में Chance और उसकी sister को देखते हैं उसकी sister कहती हैं कि मैंने उपर की दुनिया से एक deal की है सिर्णी के साथ जो भी हुआ वो बहुत unfair था उसके बहुत सारे साल बरबाद हो गया मैंने उपर की दुनिया से deal करकर इस सब साल तुमें दे दिये हैं चांस कहती है कि यह लाइफ तुम्हें मिलनी चाहिए थी, मैं तो यह डिजर भी नहीं करती है, उसकी सिस्टर उसे बहुत ही प्यार करती थी, उसे एक गिफ्ट दे देती है, मुवी के लास सिन में चांस अब फिर से जिन्दा हो चुकी है, अब उसके फैमिली में सब लोग मर चुके है, जो जिन्दा है, वो एंड उसे पसंद करती है, तो उसे कोई भी प्रॉल्म ने आएगा, अब सब पावर उसे मिल चुकी है, और वैम्पाइस पर अब वो राज करेगी, इसी के साथ है मुवी एंड हो जाती है, इस मुवी की वर्ल्ड विल्डिंग मुझे बहु अच्छी लगिए, आपको भी अगर वीडियो अच्छा लगा, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा, मैं बहुत सारी मुवीज लेकर आद रहता हूँ, तो प्लीज चैनल को सब्स्राइब कर दीजे, बेल न डुवेशन आइकन दावाने मत भूलेएगा, फिर स मिलेंगे और एकने मुवी के साथ, तब तक लिए थाइंक्यू, आप अपने आपका ख्याल रखिया,